हाय एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपना यूट्यूब चैनल Rk Study पे। मैं हूं रविंद्र कुमार। गाइस आज Software Engineering का दूसरा क्लास है, जिसमें आज हम लोग पहला जो चैप्टर था हम लोग उसमें से कुछ कवरअप किया था और आज उसके बाद जितना भी है वो कवरअप करेंगे, ठीक है। आ, पहले क्लास का दो तीन लेक्चर होगा तो आप लोग देख लीजिएगा। पहला तो आपने लेक्चर देखा होगा। तो गाइज आज Software Engineering में हम लोग उसके आगे पढ़ेंगे। हमने कुछ डायग्राम बताए थे, बोले थे कि यहाँ से हमने नेक्स्ट में पढ़ेंगे, ठीक है। गाइज हमने आपको शुरू में बताया था कि जो हमारा Software Engineering है वो डायग्राम बेसिस ज़्यादा है, क्योंकि देखिए इसमें जो थ्योरी लिखना है वो अपने मन से आप लिख सकते हैं, लेकिन डायग्राम जो है वो थोड़ा इंपॉर्टेंट है, तो वो आपको याद होना चाहिए किस तरह से डायग्राम बनाएंगे, उसमें लिखा क्या है। क्योंकि जो सॉफ्टवेयर हमारा, कोई भी सॉफ्टवेयर हमारा डेवलप होता है तो सबसे पहले हमने बताया है कि उसको प्लानिंग करनी पड़ती है, डिजाइनिंग देनी पड़ती है, इसके बाद फिर उसकी टेस्टिंग वगैरह होती है, फिर उसका हम लोग डेवलपमेंट करते हैं, फिर मेंटेन करते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें किस तरह से प्रोसेस वर्क करते हैं, ये सारे के सारे हम लोग अपना जो लेक्चर है उसमें डिस्कस करते रहेंगे। तो चलिए चलते हैं, आज की क्लास को शुरू करते हैं। तो गाइस आपने पिछला क्लास देखा होगा, उसमें हमने सॉफ्टवेयर सिस्टम के बारे में आप सभी को बताए थे कि जो हमारा सॉफ्टवेयर सिस्टम है बेसिकली जो हमारे पास डेटा होते हैं, यानी कह सकते हैं जो सूचनाएं होती हैं, यानी जो डेटा होती हैं, उन्हीं का हम लोग क्या करते हैं, आदान प्रदान करते हैं, यानी साझा करते हैं, ठीक है। इस टाइप के जो भी चीज़ें होती हैं हमने बताए थे आप सभी को कि हम लोग एक इनपुट देंगे जो कि प्रोसेस के थ्रू उसको आउटपुट मिल जाएगा, ठीक है। उनके हमने फीचर के नाम भी बताए थे कि यहाँ पे हम लोग चार प्रकार से बेसिकली उनके जो फीचर है हम लोग किस तरह से उसको संगठित कर सकते हैं, यानी ऑर्गेनाइजेशंस। फिर यहाँ पे हम लोग उसकी संबद्धता को देख सकते हैं, इंटीग्रेशंस। इसके बाद हम लोग बोले थे कि एकीकरण यानी उसकी किस तरह से इंटीग्रेशंस कर सकते हैं। फिर इंटरडिपेंडेंट माने वो किस तरह से खुद पे निर्भर होता है। ये सारी चीज़ें हमने उनके फीचर में पढ़े थे, ठीक है। और ये जो फीचर है इनके बारे में आपको खुद से लिखना है, हमने ये भी वहाँ पे आप सभी को बताए थे। आगे का हमने डायग्राम एक आप सभी को दिखाया था, जो हमने बताए थे कि ये हमारा सॉफ्टवेयर सिस्टम का एलिमेंट्स डायग्राम है, जो कि हमारा किस तरह से वर्क करता है। सबसे पहले कि हमारा यहाँ पे एक इनपुट लगा हुआ है, जो कि प्रोसेस इनपुट यहाँ से दिया जाएगा, जो कि हमारा प्रोसेस होगा। प्रोसेस होने के बाद यहाँ पे हमारा एक कंट्रोल यूनिट लगा है, जो कि आ, किस तरह के डेटा है उसको कंट्रोल करता है, ठीक है। अगर जिस हिसाब से डेटा होगा उस हिसाब से यहाँ पे कंट्रोल करेगा अपना। बाकी बात कंट्रोल का और कुछ काम नहीं है, बाकी बात जो हमारा आउटपुट है वो दे देगा, ठीक है। और लास्ट है हमारा फीडबैक, जिस हिसाब से हमारा इनपुट दिया रहेगा उस हिसाब से हमारे उसकी फीडबैक मिल जाएगी। तो ये हमारा जो सिस्टम आप एलिमेंट्स बोल सकते हैं, यानी सॉफ्टवेयर सिस्टम की कुछ एलिमेंट्स डायग्राम थे जो आप इस तरह से बनाएंगे। तो हमने बताया भी एक बात और यहाँ पे कि Software Engineering में आपको डायग्राम जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इसको बनाने हैं। अब ये जो यहाँ पे प्रोसेस हो रहा है वो सारी की सारी प्रोसेस यहाँ पे लिखी हुई है, लिखी हुई है, जो ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले दिया गया इनपुट, कि इनपुट वह डाटा या सूचना है जिससे सिस्टम में भेजा जाता है। माने इनपुट जो है हम लोग किसी भी डेटा को, सूचना को क्या करते हैं, भेजते हैं, ठीक है, सिस्टम में।
जिससे कि प्रोसेस करने की ज़रूरत उपयोग सूचना में बदल जाता है। यानी हम जैसे कि वहाँ पे जैसे कि डेटा को हम लोग सेंड किए, इनपुट दिए, तो हमारा जिस हिसाब से प्रोसेस होगा उसी हिसाब से हमारा जो उपयोग करता है उसके पास सूचना चला जाएगा, ठीक है। प्रोसेस का काम क्या होता है कि जो हमारे सूचना है, जो हमारे डेटा है, उसको इकट्ठा करता है और अपने काम को जो भी है सूचनाओं को ज़रूरत जैसी होती है वैसे बदल के दे देता है। प्रोसेस का ये काम है, ठीक है। अगर आउटपुट की बात करें तो आप सभी लोग समझ रहे हैं कि प्रोसेस के बाद ये प्राप्त जो होता है वही हमारा क्या होता है, आउटपुट होता है। अब हम लोग कंट्रोल की बात करें तो कंट्रोल जानते हैं कि देखिए नियंत्रण यानी कंट्रोल जो होता है हमारा एक प्रोसेसर के संकलन को ऑपरेटिंग सिस्टम और सॉफ्टवेयर द्वारा नियंत्रित किया जा सकता है, ठीक है। यानी कह सकते हैं जो हमारा ओएस है यानी ऑपरेटिंग सिस्टम है वो सॉफ्टवेयर जो है उसको कंट्रोल करता है इसके अंतर्गत में, ठीक है। फीडबैक क्या होता है, सारी चीज़ जब हमने कर लिए तो उसके फीडबैक कहने का मतलब है कि हमारा कोई डायनेमिक सिस्टम है जिसके लिए वह कंट्रोल का उपयोग करता है, ठीक है। यानी फीडबैक हमारा जितने भी हमारे कार्यक्रम हुए उसके परिणाम दे सकता है। अब हमारा इन्वायरमेंट है एक लास्ट में, उधर आपने देखा होगा फिगर में, तो इन्वायरमेंट आप जान ही रहे हैं कि वहाँ का सिस्टम का क्या कार्य है, क्या वर्क है, यही सब है, ठीक है। अब थोड़ा सा जो सिस्टम हमारे हैं, सिस्टम के कुछ टाइप्स हैं जो एक एक करके हम लोग पढ़ेंगे। सबसे पहला है ओपन एंड क्लोज सिस्टम। तो सबसे पहले यहाँ पे हम लोग ओपन एंड क्लोज में सबसे पहले ओपन सिस्टम के बारे में समझेंगे। ओपन का मतलब क्या हुआ, ओपन का मतलब खुला हुआ, यानी कह सकते हैं हमारा ऐसा सिस्टम हो जो क्या हो, वातावरण यानी बाहरी वातावरण से स्वतंत्रतापूर्वक सूचना को, डेटा को आदान प्रदान कर सकता है। जैसे यहाँ पे बात लिखी गई है वैसे आप अपने दिमाग में सोचिएगा, उसी तरह आप क्या करेंगे, अपनी जो भी भाषा आपके लैंग्वेज है वही में लिख डालिएगा, ठीक है। Software Engineering में, Software Engineering में सिर्फ आपको लिखना है। अब आपको जैसे कि आपको पूछ दिया जाए कि जो हमारा सिस्टम है, सॉफ्टवेयर सिस्टम है, तो सॉफ्टवेयर सिस्टम के टाइप पूछ दिया, तो आप सबसे पहले क्या डाले, open and close system. Open का मतलब आपके दिमाग पे आ गया कि ओपन सिस्टम है यानी बाहरी वातावरण में होगा, क्लोज मतलब अंदरी भाग में। तो यहाँ पे सिंपल भाषा में लिखा है कि ओपन सिस्टम जो है यह ऐसा सिस्टम है जो कि बाहरी या कह सकते हैं बाहर के वातावरण से स्वतंत्रतापूर्वक सूचनाओं का जो हमारे डेटा है उसको आदान प्रदान कर सकता है, अतः वातावरण में बदलाव होने पर सिस्टम के बदलाव करना पड़ता है। तो ये हमारा हो गया ओपन सिस्टम। अब क्लोज सिस्टम की बात करें तो यहाँ पे देखिए क्लोज सिस्टम एक इन्वायरमेंटल के साथ इंटीग्रेशंस कह सकते हैं या कह सकते हैं इंटीग्रेशंस का आदान प्रदान नहीं करता है, वातावरण में होने वाले बदलाव इससे प्रभावित नहीं होते हैं, माने जस्ट उसका उल्टा हो जाएगा क्लोज सिस्टम का, ठीक है। इस तरह के सिस्टम को बहुत ही कम होते हैं या बहुत ही कम यूज होते हैं जो कि क्लोज के अंतर्गत में होते हैं, ठीक है। यानी हम लोग जैसे कि अगर डेटा की बात करें तो कुछ डेटा ऐसे होते हैं जो हम लोग पर्सनल भेजते हैं और कुछ डेटा ऐसे होते हैं जो पब्लिक भेजते हैं। जैसे फेसबुक हो गया वो पब्लिक हो गया, तो वहाँ पे हमने फ़ोटो वहाँ पे हमने फ़ोटो पब्लिक किया तो कोई भी लाइक कर सकता है। तो इस टाइप के डेटा होते हैं जो पब्लिक होते हैं, यानी वो ओपन सोर्स हो सकते हैं। क्लोज सिस्टम की बात करें तो जैसे हमारा व्हाट्सअप हो गया तो सिर्फ उसी को एक ही पर्सन को हम लोग भेज सकते हैं, ठीक है। अब हमारा दूसरा जो है टाइप वो है स्टैटिक और डायनेमिक, यानी कह सकते हैं स्थिर और गतिशील, दो टाइप के हैं। तो स्थिर का मतलब क्या हुआ, रुका हुआ भाग सोच सकते हैं, यानी यह ऐसे सिस्टम होते हैं जहाँ पे वर्तमान वैल्यू पर निर्भर करता है, यह भौतिक रूप से विश्वसनीय होते हैं। स्टैटिक मैंने इस समय का जो आ, कह सकते हैं जो फिलहाल का वैल्यू होती है, जो हमारे डेटा होते हैं उस पर निर्भर करता है स्टैटिक, ठीक है, यानी कह सकते हैं भौतिक रूप से ये विश्वसनीय होते हैं। और जो हमारा डायनेमिक होते हैं वो क्या होते हैं, डायनेमिक जैसे इसका उल्टा कर सोच सकते हैं कि जो हमारा डायनेमिक होंगे वो क्या होगा, वर्तमान वैल्यू पर निर्भर नहीं करेगा और ये विश्वसनीय नहीं होता है। तो ये हमारा डायनेमिक हो गया। अब थोड़ा सा डिफरेंट समझेंगे प्रोग्राम और सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट में। ये पूछता है, ये आपके पाँच नंबर में भी पूछ सकता है, तो याद रखिएगा कि प्रोग्राम और सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट में अंतर क्या होता है। देखिए प्रोग्राम जो है हमारा यह आकार में छोटे होते हैं। कैसे होते हैं, छोटे होते हैं। और जो हमारा सॉफ्टवेयर होते हैं, सॉफ्टवेयर जो प्रोडक्ट होते हैं वो आकार में बड़े होते हैं। जो प्रोग्राम होता है वह एक डेवलपर द्वारा विकसित किया जाता है और जो हमारा सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट होता है वो क्या होता है, इसके लिए जो डेवलपर होते हैं, डेवलपर की जो टीम होती है उनकी आवश्यकता होती है सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट के लिए, ठीक है। तीसरा है यहाँ पे देख सकते हैं कि जो हमारा प्रोग्राम है, प्रोग्राम इनका उपयोग करता है, यूजर से इंटरफेस सही ढंग से नहीं है। मतलब जो कह सकते हैं जो हमारा प्रोग्राम है जो उपयोग करता है नहीं, जो यूजर है, यूजर से जो इंटरफेस है उसकी सही ढंग से मतलब इस्तेमाल नहीं हो पाती है। दूसरा बात यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो हमारा सॉफ्टवेयर है उसका कह रहा है कि उचित, यानी कह सकते हैं कि जो हमारा यूजर से इंटरफेस की सुविधा होती है वो अच्छी होती है, ठीक है। और एक प्रोग्राम सॉफ्टवेयर नहीं हो सकता है लेकिन एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम हो सकता है, मेन डिफरेंट है। एक प्रोग्राम सॉफ्टवेयर नहीं हो सकता है लेकिन एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम हो सकता है। तो ये यहाँ पे डिफरेंट है। इसकी साइज जो होती है किलोबाइट में होती है और ये जो हमारा सॉफ्टवेयर प्रोग्राम सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट है इसकी साइज मेगाबाइट से होती है, ठीक है। मेगाबाइट से लेकर गीगाबाइट तक होता है और इसका हमने बताया कि किलोबाइट से लेकर मेगाबाइट तक होता है। छठवां है कि प्रोग्राम की जो कार्य क्षमता है कंपाइलर पर निर्भर करता है और जो हमारा यहाँ पे सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट है इसकी कार्यक्षमता ऑपरेटिंग सिस्टम पर निर्भर होता है, ठीक है। तो ये मेन डिफरेंट थे। एक और लास्ट में पढ़ लेंगे कि प्रोग्राम की जो कोड होती है लाइनें, कोड लाइन जो होती है उसकी संख्या कम होती है, लेकिन जो सॉफ्टवेयर होते हैं सॉफ्टवेयर में कोड लाइन बहुत ही अधिक होती है। तो ये मेन डिफरेंट थे जो सॉफ्टवेयर और सॉरी प्रोग्राम और सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट में मेन डिफरेंट था, ठीक है। जो हमने बता दिए, ये पूछे जाते हैं कि सॉफ्टवेयर प्रोग्राम होते क्या हैं, सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट होते क्या हैं, ठीक है। तो ये हमने बता दिए। अगला है हमारा emergency of software engineering. Software engineering के जो उद्भव है, ठीक है, उसके बारे में यहाँ पे समझेंगे।
बहुत ही अच्छा टॉपिक है और ये टॉपिक पूछा जाता है, इसलिए इस टॉपिक को आज हम लोग डिस्कस नहीं करेंगे, आज थोड़ा बहुत डिस्कस करेंगे। इसके बारे में थोड़ा सा हम आप सभी को यहाँ पे डायग्राम वगैरह बता देंगे। नेक्स्ट जो हमारा वीडियो होगा उसमें हम इसके बारे में आपको चर्चा करेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जो Software Engineering का हमारा उद्भव है, देखिएगा ध्यान से सुनिएगा कि Software Engineering की शुरुआत प्रारंभिक कंप्यूटर प्रोग्रामिंग से होकर उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषा, उसके बाद जो नियंत्रण प्रवाह आधारित डिजाइन, यानी जिसको हम लोग कंट्रोल बोल सकते हैं, कंट्रोल प्रवाह आधारित डिजाइन, कंट्रोल फ्लो डिजाइन से होकर डेटा संरचना पर आधारित डिजाइन और फिर ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड, ठीक है, डिजाइन तकनीकी आई, जो कि सॉफ्टवेयर विकास की प्रक्रिया एक क्रांति रह गई। यहाँ पे कहने का मतलब है कि हमारा जो सॉफ्टवेयर का उद्भव हुआ है वो हमारे कुछ इस तरह से हुए हैं। सबसे पहले प्रारंभिक शुरुआत हुआ था, तो प्रारंभिक जो कंप्यूटर थे, प्रोग्राम थे, उसमें हम लोग बोल सकते हैं कि अर्ली कंप्यूटर का यूज किया गया था। फिर उसके बाद हमारा किस में आया, ये डायग्राम बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ये डायग्राम बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो याद रखिएगा। तो सबसे पहले हमारा फर्स्ट प्रारंभिक हुआ था, प्रारंभिक कंप्यूटर प्रोग्राम आया था। इसके बाद फिर हमारा हाई लेवल लैंग्वेज प्रोग्राम आया। इसके बाद हम लोग हाई लेवल लैंग्वेज का यूज करने के बाद फिर कंट्रोल फ्लो बेस्ड डायग्राम हमने यहाँ पे बनाए हुए हैं। इसके बाद फिर हमारा डाटा स्ट्रक्चर ओरिएंटेड डिजाइन है। इसके बाद हमारा ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड डिजाइन है। तो ये ऐसे हमारे जो प्रारंभिक कंप्यूटर हैं, या बोल सकते हैं हमारा जो हेडिंग था कि Software Engineering का उद्भव कुछ इस तरह से हुआ है, तो आप लोग इसका ज़रूर याद रखिएगा। नेक्स्ट क्लास में हम लोग इसके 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 यानी ये जितने भी यहाँ पे लिखे हैं कि जो हमारा प्रारंभिक computer programming, high level language programming, control flow based design, data structure oriented design, object oriented design, ये सारे के बारे हम लोग नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे, ठीक है। और ये डायग्राम जरूर याद रखिएगा क्योंकि आपके एग्जाम में ये पूछे जाएंगे। तो ये पाँच के हैं, तो याद रखिएगा। बस आज के लिए इतना ही। I hope कि आप सभी लोग जितना आज हमने बताया उतना आप सभी लोग समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्लास से हम लोग Software Engineering का उद्भव जो है, जैसे हमने शुरू बताया वैसे हम लोग एक एक करके नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। I hope कि आप सभी लोग को ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आए एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।